अब देखिए रोज़ रोज़ दाल चावल दाल चावल खा खा कर भी बोर हो जाते हैं। तो चावल तो सभी को पसंद है खाने में। तो आज चलिए हम चावल के साथ कुछ अलग से करते हैं। वही जो डेली का चावल रहेगा, उसी को हम कुछ नयापन देते हैं आज। और जो मैं बना रही हूँ ना, इस तरह से और भी लोग बनाते होंगे, पर मैंने थोड़ा सा डिफरेंट बनाया है। अगर आपको पसंद आए तो आप लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिए। तो मैंने क्या किया है, कुछ सब्जियाँ काट ली हैं। अब क्या हुआ था ना कि सब्जियाँ भी मेरे पास बहुत ज़्यादा तो नहीं थी, मैं आपको बता रही हूँ। फिर हमने क्या किया, सब्जी काट के साइड में रख ली थी और चावल को पहले ही धो लिया था। चावल को साफ़ कर कर अच्छे से, आप जो भी चावल घर में खाते हैं वही ले सकते हैं। ऐसा कुछ नहीं है कि हमें कौन सा चावल लेना है कौन सा नहीं लेना है, कोई भी चावल से हम इसे बना सकते हैं। तो अब देखिए मैंने क्या किया है कि कुकर में ही चावल बना रही हूँ, लेकिन ढक्कन नहीं लगा रही हूँ उसमें, और मैं इस तरह से खुले में बना रही हूँ। इसका हम पानी भी अभी निकालेंगे। तो देखिए जो मैंने सब्जी काटी थी ना, उसमें से कुछ प्याज मैंने अलग से कर ली थी और उससे हमने इस तरह से तल कर निकाल लिया है। उसे ऐसे डीप फ्राई करके अच्छा सुनहरा होने तक, ये ब्राउन ब्राउन हो गया ना, तब तक हमने भून के निकाल लिया है। ठीक है, अब क्या किया है कि उसी मैंने दूसरी कढ़ाई रखी और उसमें हमने काजू थोड़े से तल लेंगे। अब मैं क्या कर रही हूँ कि इसको तेल से ही बना रही हूँ, है ना। अगर आप लोगों को ये तेल से नहीं बनाना है, आप पूरा घी से बनाना चाहते हैं तो घी से भी बना सकते हैं। तो ये देखिए काजू तल कर निकाल लिए हैं। अब इसके साथ आप किशमिश भी निकाल सकते थे और मतलब अगर आप ड्राई फ्रूट्स जैसे कि मूंगफली दाने होते ना, उनको भी तल कर रख सकते थे। तो मैंने सिर्फ काजू ही तल कर निकाले हैं। अब क्या किया है कि उसी तेल में जीरा डाल दिया है और पहले डाली है हमने दालचीनी और उसके बाद हमने तेज़पत्ता डाला है, फिर जीरा डाल दिया, फिर हमने डाला है अदरक और लहसुन का पेस्ट जो हमने बना कर रखा था, कूट कर रखा था अदरक और लहसुन। तो अदरक लहसुन डाल दिया है, हरी मिर्च डाल दी है। अब देखिए हमने ये मसाले तो इतने हमने ऐड कर दिए हैं इसमें। अब क्या करना है कि हमने थोड़ी प्याज उसमें तल कर निकाल ली है और थोड़ी सी प्याज हमने बचा ली थी, तो प्याज और शिमला मिर्च। देखिए मेरे पास आज सब्जियां ज़्यादा नहीं थी तो मैंने ज़्यादा सब्जियां नहीं ऐड करी हैं। इसमें है ना बीन्स भी डालते हैं तो बहुत अच्छी लगते हैं, तो अगर आपके पास बीन्स है तो आप बीन्स डाल सकते हैं। अब मैं इसमें क्या कर रही हूँ, आलू ऐड कर रही हूँ। आलू ज़्यादा करके लोग पसंद नहीं करते हैं, पर मेरे यहाँ पे खा लेते हैं इसलिए मैं डाल देती हूँ। तो आलू अगर आप पसंद नहीं करें तो स्किप कर सकते हैं और इसकी जगह आप कोई और सब्जी भी ले सकते हैं। जो हमारा हरा प्याज आता है ना, आप वो भी डाल सकते हैं, उससे भी टेस्ट बहुत अच्छा आता है। तो मैं देखिए आज जो हम चावल बनाएंगे, जो राइस बनाने जा रहे हैं ना, थोड़ा सा हम अलग बना रहे हैं। तो आप देख सकते हैं इसे।
फिर मैंने क्या किया है कि उसमें थोड़ा नमक डाला है। इससे क्या होगा ना कि हमारे जो आलू हैं वो जल्दी से पक जाएंगे। तो थोड़ा नमक ऐड कर दिया है। अब इसे हमें अच्छी तरह से चलाना है, भूनते रहना है। मतलब कि हमारे जो आलू है ना वो जब तक गल नहीं जाते हैं तब तक हमें इसे इस तरह से ही मतलब चलाते रहना है। अब चावल का क्या किया है मैंने कि चावल को ना पानी निकाल दिया है उसका, और उसमें क्या करना है हमें कि बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है चावल को, एटी परसेंट सेवेंटी परसेंट तक ही पकाना है, उतना ही कुक करना है। फिर मैंने क्या किया था, टमाटर भी ऐड कर दिए थे और ये कुछ मसाले हैं जो हम दही में डालेंगे, जैसे कि कश्मीरी लाल मिर्च और लाल मिर्च पाउडर, हल्दी, हल्दी थोड़ी सी डालना, और अगर आप नहीं पसंद करते तो बिना हल्दी का भी बहुत अच्छा बनता है, और धनिया पाउडर, इतना हमने ये डाल दिया है। और अब ये देखिए मैं डाल रही हूँ इसमें जो हमारे इसके मसाला आते हैं, नूडल्स मसाले वगैरह आते हैं, तो ये वो एक मसाला मैंने इसमें ही दही में ही ऐड कर दिया, इससे टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। अब मैं इसमें ना अभी वो भी डालूँगी, जैसे कि थोड़ा सा चाट मसाला डाल सकते हैं, सांभर मसाला डाल सकते हैं, और क्या कहते हैं पाव भाजी मसाला डाल सकते हैं। मैं इस तरह के मसाले ना ऐसे डाल देती हूँ, इससे टेस्ट बहुत ही बढ़ के आता है, मतलब कि बहुत अच्छा हो जाता है। तो ये देखिए अब हमने क्या किया कि उसमें कटोरी में पानी ले लिया है, जो हमारा दही रखा हुआ था ना उसी को और इसमें डाल दिया है। अब ये हम इसे पानी को थोड़ा सूखने तक पकाएंगे। अच्छी तरह से टमाटर हमारे मसाला जो भी हमने डाला ना सब अच्छे से मिक्स हो जाएगा, तब तक हमें इसे ऐसे ही पका लेना है। अब ये देखिए बहुत अच्छा कलर भी आ गया है इसका, क्योंकि हमने कश्मीरी लाल मिर्च डाली ना तो उससे कलर आ जाता है। अगर आप कश्मीरी लाल मिर्च नहीं डालते ना तो इसमें ना जैसे ऑरेंज फूड कलर भी आता है, जो हमारा जो कलर हम खाने वाला कलर रहता है ना, उसको भी आप इसमें डाल सकते हैं, उससे भी है ना कलर बहुत अच्छा आता है, लेमन कलर भी आता है। तो मतलब जो भी आप डालना चाहें इसमें डाल सकते हैं अपनी पसंद के हिसाब से। लेकिन आप चावल अगर बना रहे हैं और अगर जैसे कि पुलाव भी नहीं खाना है हमें और बिरयानी भी नहीं खाना है, मतलब कि वो भी थोड़ी सी हैवी हो जाते हैं, इस तरह की जैसे कि थोड़ा लाइट कुछ खाना चाहते हैं ना तो ऐसे बना सकते हैं। तेल घी जिससे बनाना चाहें उससे बना सकते हैं। ये देखिए मैंने जैसे आपको बताया था ना कि मैं सांभर मसाला, पाव भाजी मसाला, ऐसे मसाले भी इसमें ऐड कर देती हूँ, इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। तो आप कभी ट्राई करके देखिए ऐसे और फिर मुझे ज़रूर बताइए कि आपने जो चावल बनाए थे, जो राइस बनाए थे, वो कैसे बने थे। जैसे इसे आप फ्राइड राइस का नाम भी दे सकते हैं और मतलब कि बहुत अच्छा बनता है। एक बार तो बना के देखने वाली चीज़ है, तो बना सकते हैं। अब ये देखिए हमारा क्या होता है कि आलू, प्याज, टमाटर, शिमला मिर्च सारी चीज़ें बहुत अच्छे से पक गई थी। तो मैंने क्या किया, अब इसे हम एक प्लेट में थोड़ा सा इसमें ऐसे करके निकाल कर रख लेंगे और थोड़ा हम कढ़ाई के अंदर ही रहने देंगे, पूरा नहीं निकालना है, थोड़ा उसके अंदर ही ऐसे नीचे एक लेयर जैसी बनाना है। मैं बहुत मोटी लेयर नहीं बना रही हूँ, मतलब इसे आप ऐसा नहीं बोलेंगे कि आप तो बिरयानी ही बना रहे थे, ऐसा नहीं है, बस थोड़ा सा यूँ ही, क्योंकि हमारे जो चावल है ना वो अभी अच्छी तरह से कुक नहीं हुए हैं, थोड़ा सा चावल के अंदर कच्चापन है, हल्का सा कच्चापन है, ज़्यादा नहीं है, बहुत कम। फिर उसमें क्या कहते हैं, मैंने चावल की लेयर रख दी थी और ऊपर से जो हमने मसाला निकाल के रखा था प्लेट में उसकी लेयर रख दी और फिर उसके ऊपर एक लेयर हमने चावल की फिर कर दी। तो ये देखिए अब हमने इसे ढक दिया था। ढकने से क्या हुआ ना कि जो चावल थे ना वो अब जो बचे हुए नहीं, पके हुए थे ना, जो आधे कच्चे थे, मतलब आधे कच्चे तो नहीं कहेंगे, जो थोड़े से बचे थे वो भी अच्छी तरह से ये अब ये पक गए। स्टीम कर दिया हमने, ढक्कन लगा दिया था तो उससे अच्छी तरह से पक गए। अब जो सारे मसाले हैं ना हम उन्हें सबको मिक्स कर देंगे बहुत अच्छी तरह से। ये देखिए आप देख सकते हैं और कलर भी बहुत ही सुंदर आया है। अब ये हम क्या करेंगे, काजू भी इसके ऊपर ही डाल देंगे, सभी में मिक्स कर देंगे। अगर आप पसंद करते हैं तो इस तरह से डाल दीजिए और अगर जो पसंद नहीं करता है तो अलग से प्लेट में जब सर्व करेंगे तब भी हम ऊपर से डालकर सबको दे सकते हैं। पर ये ना बनाना चाहिए कभी-कभी। जैसे क्या होता है, दाल चावल सब्जी रोटी इन सब चीज़ से बोर जाते हैं, खिचड़ी भी नहीं खाना है अगर हमको, ऐसा भी होता है कई बार खिचड़ी, वैसे तो खिचड़ी बहुत अच्छी लगती है, मतलब वीक में एक बार तो बनना ही चाहिए खिचड़ी। मैं खिचड़ी की भी रेसिपी लाऊंगी, अब एक दिन बनाऊंगी, बहुत अच्छी बनती है खिचड़ी भी। ये देखिए हमने अच्छी तरह से इन्हें मिक्स कर दिया है। अब कभी ऐसा नया बना के और फिर बच्चों को खिलाइए। अब ये देखिए मैंने क्या किया है, घी भी है ऊपर से और डाल दिया है थोड़ा सा। वैसे जब चावल मैंने पका के निकाला था ना तब भी घी डाला था, अभी और डाल दिया है। तो ये देखिए अब हमारे फ्राइड राइस बनकर एकदम तैयार है। पुलाव भी कह सकते हैं आप इसे। अब हम इसे प्लेट में सर्व कर देंगे इस तरह से। आपको अगर मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ एक लाइक तो ज़रूर कर दीजिए, ताकि मुझे पता चले कि हाँ पसंद आ रही है, आप लोग देख रहे हैं। और सब्सक्राइब भी कर दीजिए चैनल को। ये देखिए अच्छी तरह से हमने इसे प्लेट में निकाल लिया है। अब कुछ काजू हम ऊपर से भी डाल देंगे ऐसे, और थोड़ा सा प्याज भी डालेंगे हम ऐसे। ये प्याज ना बहुत टेस्टी लगता है खाने में। इस तरह से आप ज़रूर डालिए, कभी प्याज बनाते हैं ना पुलाव वगैरह तो ऐसे डाल दीजिए, अच्छा लगेगा। और ये थोड़ा सा हरा धनिया हमने डालकर और इसे तैयार कर दिया है प्लेट को। ये देखिए हमारी मज़ेदार राइस प्लेट तैयार है। Thank you friends.